जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, लड़का हो या लड़की, शादी का फैसला हर किसी के लिए खास होता है। लड़कियों की तरह लड़के भी चाहते हैं कि उनकी पार्टनर सुंदर और पर्सनैलिटी होने के साथ साथ उन्हें बेहद प्यार करने वाली हो। लड़के भी लड़कियों की तरह शादी करने से पहले अपनी पार्टनर को जानना चाहते हैं। लेकिन आज हम आपको ऐसी राशियों की लड़कियों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन पर आँख बंद करके भरोसा किया जा सकता है। यानी ये चार राशि वाली लड़कियाँ कभी भी अपने पार्टनर को धोखा नहीं देती। अपने पार्टनर को ये लड़कियाँ सराखों पर बिठा कर रखती हैं। तो आइए जानते हैं कौन सी हैं वो चार राशि वाली लड़कियाँ। नंबर एक, मेष राशि वाली लड़कियाँ। दोस्तों, शादी के बाद इस राशि की लड़कियाँ अपने पति का बहुत ख्याल रखती हैं, अपना सब कुछ अपने पति पर न्यौछावर कर देती हैं। इस राशि की लड़कियाँ बहुत ही समझदार होती हैं, सेंसेबल होती हैं और अपने पति की छोटी छोटी खुशियों का हमेशा ख्याल रखती हैं। सिर्फ़ पति ही नहीं, इस राशि की लड़कियाँ अपनी ससुराल के बाकी सदस्यों का भी काफ़ी ख्याल रखती हैं, उनकी सेवा करने से पीछे नहीं हटती। इस राशि की लड़कियाँ हर परिस्थिति में अपने पति के साथ खड़ी रहती हैं। नंबर दो, कन्या राशि की लड़कियाँ। दिखने में सुंदर और स्वभाव से शांत इस राशि की लड़कियाँ अपने पति से बेहद प्यार करती हैं। अपने पार्टनर के दिल की बात को समझना इस राशि की लड़कियों को बखूबी आता है। इस राशि की लड़कियाँ अपने पार्टनर को किसी तरह की कोई तकलीफ़ नहीं देती और ना ही किसी तकलीफ़ में पड़ने देती हैं। इसके साथ ही ये अपने पति को कभी भी शिकायत का कोई मौका नहीं देती। नंबर तीन, वृश्चिक राशि की लड़कियाँ। शांत और सरल होने के कारण इस राशि की लड़कियाँ अपने रिश्तों को हमेशा बड़ी ही ईमानदारी और समझदारी से निभाती हैं। वृश्चिक राशि की लड़कियाँ पति के साथ साथ अपनी ससुराल वालों का पूरा ख्याल रखती हैं, उन्हें खूब मान सम्मान देती हैं। पति का दिल जीतने के लिए इस राशि की लड़कियाँ हर मुमकिन कोशिश करती हैं और इस कोशिश में ये कामयाब भी होती हैं। इनके पति को इन पर खूब गर्व होता है। नंबर चार, कुंभ राशि की लड़कियाँ। स्वभाव से हंसमुख होने के कारण इस राशि की लड़कियाँ हमेशा अपने आसपास खुशी का माहौल बनाकर रखती हैं। कुंभ राशि की लड़कियाँ पति का मूड खराब होने पर उसे ठीक करने में कोई कसर नहीं छोड़ती। साथ ही अपने पति को खूब प्यार और मान सम्मान देती हैं। इसके अलावा इस राशि की लड़कियाँ बेहद रोमांटिक होती हैं। तो दोस्तों, ये थी वो चार राशि वाली लड़कियाँ जो अपनी पति को बहुत प्यार करती हैं, खूब मान सम्मान देती हैं या फिर यूँ कहें पति को पलकों पर बिठा कर रखती हैं। दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय माता दी दोस्तों।